दोस्तो क्या आपको पता है कि भारती किरके टीम की जर्सी पर तीन इस्टार का मतलब क्या होता है और क्या आपको पता है कि सेफ्टी पिन में होल क्यू होते हैं और क्या आपको पता है कि बुर्च खलीवा का बजली का बिल कितना आता है नमबर 10, क्या आपको पता है कि भारती किरके टीम की जर्सी पर 3 इस्टार क्या मतलब होता है तो दोस्तो भारती किरके टीम की जर्सी पर 3 इस्टार इसलिए है कि आप तक भारत ने 3 वर्ल्ड कप जीते हैं इसमें भारत ने दो वंडे वर्ल्ड कप और एक T20 वर्ल्ड कप जीता है सी वज़े से भारती किरके टीम की जर्सी पर ये तीन इस्टार है नमबर नाइन दोस्तो आपने सेफ्टी पिन में होल तो देखा होगा अगर क्या आपको पता है कि सेफ्टी पिन में होल क्यों होता है दोस्तो आपको बता दे कि सेफ्टी पिन का अविसकर गलती से हुआ था अगर जब इसके इन्वेंटर ने देखा तो के fold wire को दबाया जाता है तो ये pin अपने safe में वापिस आ जाती है नमबर 8 दोस्तो क्या आपको पता है कि water tank में a-line क्यो बनाए जाती है तो दोस्तो आपको पताजे कि पानी की tank पे बनी ये line ने मजबूती का काम करती है और हर मौसा में पानी के टैंक को सही रखने का काम करती है नमबर सेवन तो दोस्तों क्या आपको पता है कि बुर्ज खलीवा का बजिली का बिल कितना आता है नमबर फाइफ तो दोस्तों क्या आपको पता है कि 2000 को नोट को बनाने में कितना खर्चा आता है तो दोस्तों आपको बताते चलिकी 2000 को नोट को बनाने में 18 लुपे का खर्चा आता है तो दोस्तो क्या आपको पता है कि होटल की चद्दरे सफेद क्यों होती है तो दोस्तो इसका मुखे कारण यह है कि सफेद चद्दरों से हमारे दिमाग को सकून मिलता है इसलिए जादातर होटलों में सफेद चद्दरों को रखा जाता है नमबर टू, तो दोस्तों क्या आपको पता है कि पुलिस की गाड़ी पे लाल और नीले रंग की लाइट क्यों होती है इसका कारण यह है कि ज़्यादा तर लाल रंग का इस्तिमाल एमर्जेंसी के काम के लिए होता है और नीले रंग का इस्तेमाल जाधा तर पुलिस की मौजिदगी बताती है और लाल और नीले रंग की लाइट जाधा तर दूर से दिख जाती है तो दोस्तों क्या आपको पता है कि एक और में 6 गेंदे क्यों डाली जाती है इसका कारण यह है कि साल 1889 में 4 गेंदे डाली जाती थी मगर फिर 1889 में इसे 5 गेंदे कर दिया गया लेकिन फिर 1922 में इसे 8 गेंदे कर दिया गया लेकिन फिर इसे 1980 में 6 गेंदे कर दिया गया